अलो गाइज वेलकम बैक टू दिस चैनल, फ्रेंड्स फाइनली इंडिया के अंदर मोटरोल अपने एक और न्यू स्मार्टफोन मोटो एज 40 नियो को लॉंच कने वाला है और ये फोन आपको इंडिया पे काफी अफोर्डिबल प्राइस के साथ देखने को मिलेगा बड़ सा करेंगे बड़ वीडियो जरा सभी पसंद आए लाइक जरू कर देना और चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब भी कर लो डेली ऐसे ही स्मार्टफोन से रिलेटेड वीडियो पाते रहने के लिए तो सबसे पहले फेंड्स स्मार्टफोन के डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करें तो मोटो एस 40 नियो स्मार्टफोन का रिसेंटली 360 डिगरी वीडियो निकल कर आया था आप लोग स्क्रीन के उपर देख सकती हो कुछ इस टाइप का आपको लुक एंड डिजाइन ने मोटरोला एस 40 नियो स्मार्टफोन का देखने को मिल स्मार्टफोन का इन हैंड फिल काफी जबर्दस देखने को मिलेगा एंड दोस्तों स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करें तो मोटो एस 40 नियो स्मार्टफोन में आपको 6.55 इंचेस का काफी डिसेंड साइज वाला एक फूल अचीडी प्लस पी ओलेट पैनल देखने को म बलेगा और यहाँ इंटरेस्टिंग बात यह कि स्मार्टफोन में कर्व स्क्रीन आने वाली है और स्मार्टफोन में आपको 1 बिलियन प्लस कलर्स के साथ एज़र 10 प्लस हडिफिकेशन भी दिया जाएगा तो स्मार्टफोन में आपको कॉंटेंड वोचिंग के टाइम डि लेंगे इवन स्मार्टफोन में स्क्रोलिंग एक्सपिरेंस भी काफी स्मूध होने वाले हैं और यहां पर फैंट्स आपको गेमिंग एक्सपिरेंस भी काफी बढ़िया देखने को मिलेगा बाकि मोटो एज स्मार्टफोन का केमरा डिपाट्मेंट भी काफी ओसम होने वाला है बिकोल मोटो एज 40 नियो स्मार्टफोन में रियर साइट पे डूल केमरा का सेटप देखने को मिलेगा और यहां पर प्रैमरी केमरा 50 मेगा पिक्सल का आने वाला है लेकिन इसमें सेंसर कौन सा होगा इसको लेकर अभी तक कन्फोर्मेशन नहीं है बट आएगेस स्मार्टफोन में आपको जो मोटो एज 40 स्मार्टफोन में सेंसर देखने को मिला था वही सेम आने वाला है और यहां पर फेंड्स आपको ओप्टिकल इमेज टेबलाजेशन का स्पोर्ड भी देखने को मिल जाएगा तो इस स्मार्टफोन से आप बढ़िया फोटोग्रोफी एंड वीडियो रिकोर्डिंग कर पाऊगे विकोज फेंड्स स्मार्टफोन के रियर कैमरा से मेक्स 4 के 30 अपिस तक वीडियो रिकोर्डिंग का स्पोर्ड देखने को मिलता है और यहां पर आपको सेकेंड 13 पिक्सल का अल्टावर्ड सेंसर भी दिया जाएगा यहीं पर फ्रंट साइड सेल्फी की बात करें तो मोटो एस 40 नियो स्मार्टफोन में 32 मेगा पिक्सल का सेल्फी शूटर आने वाला है जो कि फ्रेंड सेंटर पंचोल कट आउट के साथ देखने को मिलेगा लेकिन यहां पर आपको बेटरी डेन भी ज्यादा नहीं मिलेगा और इस स्मार्टपोन में आपको प्रफॉमस के अंदर कोई भी कॉम्प्रमाइस देखने को नहीं मिलेगा इवन दोस्तों यह चिप्सेट 6 नम फिप्रिकेशन पर आता है तो यहां पर आपको बेटरी ड्रेन भी ज्यादा नहीं मिलेगा और इस स्मार्टपोन में फेंड्स आप केजूल गेमिंग इजली कर पाओगे और यहां पर फेंड्स एल्पी डीडियार फॉर एक्स रेम और यूफ फाइस 2.2 स्टोरीज का स्पोर्ट देखने को मिलता है और मोटोस 14 नियो स्मार्टफोन आपको 12 256 जिबी सिंगल रेम रॉम ऑप्शन के साथ देखने को मिलेगा तो स्मार्टफोन में फेंड्स आपको स्टोरेज को लेकर भी कोई भी दिक्कत फेस्ट नहीं करनी पड़ेगी लेकिन यहां पर फेंड्स आपको मेमरी एक्श्पेंशन का कोई भी ऑप्शन नहीं मिलेगा औ और मोटो एस फोर्टी नियो स्मार्टफोन आउट दो वोक्स एंड्रोड 13 पर आने वाला है और यहां पर फेंड्स आपको नियर स्टोक एंड्रोड एक्स्परियंस देखने को मिलेगा इसके लाव फेंड्स बेटर लाइफ और चार्जिंग के पेस्टी के बारे में बात क और मोटो एस फोर्टी नियो स्मार्टफोन में 5000 मिलैंपार की लार्ज बैटरी देखने को मिलेगी तो इस स्मार्टफोन में आपको बैटरी बेकप काफ smiles देखने को मिलेगा इक के बारे में बात करें तो Moto S40 नियो स्मार्टफोन में dual stereo speakers आने वाले हैं तो यहाँ पर आपको audio output काफी बढ़िया देखने को मिलेगा इस स्मार्टफोन में 3.5 mm jack नहीं आने वाला है लेकिन फेंट्स NFC Widevine L1 का sport भी देखने को मिलेगा तो आप OTT प्लेटफोन लाइक नेटफ्लिक्स Amazon Prime वीडियो वगेरा पर HDR में content enjoy कर पाऊगे और स्मार्टफोन में फेंट्स X-axis मोटर आने वाली है तो हैटिक फीडबेक भी awesome देखने को मिल जाएंगे और Moto S40 नियो स्मार्टफोन सेग्मेंट का पहला स्मार्टफोन होने वाला है जहां पर फेंट्स आपको IP68 रेटिंग देखने को मिलेगी बाकि स्मार्टफोन में Wi-Fi 6 Bluetooth वर्जन 5.2 का स्पोर्ट भी आने वाला है end of friends प्राइज पॉइंट और लॉंचिंग के बारे में वाला है और इंडियन मार्केट में स्मार्टफोन की प्राइज आपको 23,000 से 24,000 रुपेज के आराउंड देखने को मिलेगी वैसे फेंट्स मोटो एस फोर्टी नियो स्मार्टफोन इंडियन मार्केट में कब तक लॉंच होगा इसको लेकर कोई official confirmation निकल कर नहीं आया है बढ़ ये स्मार्टफोन गाइज इंडियन मार्केट में आपको सेप्टेंबर मंत के एंड या फिर उक्टूबर के स्टार्टिंग वीक में देखने को मिलेगा तो फिला दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही होफूली आपको आज के वीडियो पसंद आया होगा पसंद आया तो लाइक कर देना अपने दोस्तों के साथ सेर करना हूँ डेली ऐसे ही स्मार्टफोन से रिलेटेड अपडेट्स के लिए चैनल को भी सबस्क्राइब कर लेना